तो दोस्तों आज है ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल 2023 मार्केट तो फिलहाल आज क्लोज था सैटरडे के वजह से, बट लास्ट डे यानी फ्राइडे के दिन मार्केट में थोड़ा सा वॉलिटिलिटी हमें देखने को मिला था, जहां पे फर्स्ट हाफ में मार्केट में करेक्शन हुआ और सेकेंड हाफ में एकदम से रिकवर हुआ। और एट द एंड nifty आके क्लोजिंग दिया 17,624 पॉइंट पे एकदम फ्लैट में, मतलब क्लोजिंग के समय कोई बहुत बड़ा गिरावट ना तेजी हमें देखने को मिला था। तो बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज़ है जो कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे मार्केट को ट्रिगर कर सकता है। खास करके दोस्तों आईटी सेक्टर के ऊपर कुछ दमदार न्यूज़ है, बैंकिंग सेक्टर के ऊपर भी कुछ दमदार न्यूज़ है और उसके साथ साथ लास्ट नाइट पे यूएस मार्केट कहाँ पे क्लोजिंग दिया, सारे जानकारी मैं आपको डिटेल में दे दूंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबको रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट और कुछ गुड न्यूज़ से शुरू करते हैं। तो ये स्टेटमेंट दिया है मॉर्गन एंड स्टैनली, एक बहुत बड़ा ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनी के साथ साथ एक बहुत बड़ा ग्लोबल फाइनेंशियल कंपनी भी है। तो इनके तरफ से कुछ ऐसा स्टेटमेंट आया है इंडिया की सेंट्रल बैंक यानी आरबीआई की ऊपर बेस करके कि RBI repo rate likely to be on hold. इसका क्लियर कट स्टेटमेंट ये है कि लास्ट टाइम हमने देखा था कि इस बार जो एमपीसी मीटिंग के दौरान आरबीआई ने कोई भी रेपो रेट हाइक नहीं किया, तो सेम टू सेम चीज़ हमें इस साल पूरा का पूरा जो कि ऑन होल्ड यानी पॉज मोड में देखने को मिल सकता है, मतलब कोई भी रेपो रेट हाइक नहीं किया जा सकता है। और उसके साथ साथ ये भी मेंशन किया कट्स एक्सपेक्टेड इन अर्ली 2024, मतलब जो लास्ट ईयर मतलब जो कैलेंडर ईयर 2022 में ऑलमोस्ट 4 से 5 बार आरबीआई ने रेपो रेट हाइक किया था, उसको फिर से कट भी कर सकते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। और देखिए ये कोई छोटा मोटा ब्रोकरेज कंपनी या कोई छोटा मोटा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की तरफ से ये स्टेटमेंट नहीं दिया, एक बहुत बड़ा ग्लोबल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कंपनी या ब्रोकरेज कंपनी जो भी बोलिए, मॉर्गन एंड स्टैनली की तरफ से दोस्तों ये स्टेटमेंट आया है। और ये स्टेटमेंट का जो महत्व है या इंपॉर्टेंस है ये मार्केट के लिए बहुत ज़्यादा है। अब देखिए अल्टीमेटली क्या होगा वो तो फ्यूचर ही जाने कि रेपो रेट हाइक होगा या नहीं होगा। इसके पहले भी हमने देखा था आरबीआई का जो गवर्नर है मिस्टर दास जी, उन्होंने भी खुद स्टेटमेंट दिया था कि अगर ऐसे ही चलता गया या इन्फ्लेशन अंडर कंट्रोल रहा, यानी जो आरबीआई की टॉलरेंस लेवल है 6% से नीचे, तो उस केस में कोई भी रेपो रेट ना हाइक करने का ही चांस है। इन केस अगर थोड़ा बहुत इंक्रीज हुआ तो वो फ्यूचर में देखा जाएगा। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये इंपैक्ट आपको फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर के साथ साथ बैंकिंग सेक्टर के अंदर भी एकदम देखने को मिलेगा। But at the same time दोस्तों यूएस मार्केट के लिए कुछ ऐसा अपडेट्स भी आया रिसेशन से रिलेटेड, तो ये इंडियन मार्केट के लिए नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हो जो सबसे पहला अपडेट है ये एक दिन पहले का न्यूज़ है, a recession may be coming but markets are not worried because of downturn would. तो बेसिकली यहाँ पे ये मेंशन किया चाहे यूएस मार्केट के अंदर हो चाहे यूरोपियन मार्केट के अंदर हो, तो यहाँ पे रिसेशन आने का पूरा पूरा चांस है, बट यहाँ पे ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मतलब यहाँ पे आर नॉट वरीड, ठीक है। उसके पीछे क्या यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया, मेंशन यही किया कि ऑलरेडी मार्केट काफ़ी हद तक नीचे आ चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे धीरे धीरे या तो कंसोलिडेट करेगा या तो ऊपर की तरफ रिकवर करेगा। दूसरा न्यूज़ में आप देख सकते हो recession fear set stock on course for weekly drop. तो लास्ट ट्रेडिंग वीक पे भी हमने देखा था यूएस मार्केट के अंदर गिरावट हुआ, जिस वजह से इंडियन मार्केट के अंदर कोई खास हमें रिकवरी देखने को नहीं मिला। साथ साथ देखिए यहाँ पे कुछ और न्यूज़ आए रिसेशन के ऊपर कि जेपी मॉर्गन Morgan Stanley CEO share their 2023 economic outlook. तो यहाँ पे बेसिकली कुछ रिसेशन के ऊपर यहाँ पे स्टेटमेंट दिया। A widely watched recession alarm is growing louder. तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्लियर कट रिसेशन के ऊपर ही थोड़ा बहुत अलर्ट किया है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों यूएस मार्केट के अंदर साथ साथ जो डेवलप्ड कंट्रीज़ है खास करके वहाँ पे एक रिसेशन आने का चांस है, ठीक है। मतलब जो यहाँ पे कैलेंडर ईयर 2023 चल रहा है उसके सेकेंड हाफ में यहाँ पे सारे बात चल रहा है। अब देखिए इंडिया के अंदर कोई उतना बड़ा मतलब रिस्क नहीं है, बट हाँ अगर यूएस में कुछ भी हो गया, देखिए डर तो लगता है, तो जिस वजह से थोड़ा अलर्ट रहना आपको चाहिए ज़रूर। नेक्स्ट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट कि जहाँ पे इस साल की शुरू में पहले तीन महीने जैसे कि जनवरी, फरवरी और मार्च लगातार एफ I S द्वारा में सेलिंग देखने को मिला। तो कहीं ना कहीं दोस्तों अप्रैल की फर्स्ट तीन हफ्ते पे फिर से हमें बाइंग देखने को मिला। करीब करीब वन बिलियन डॉलर के आसपास एफ I S ने फिर से यहाँ पे इन्वेस्ट किया इंडियन मार्केट के अंदर, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों एफ I S का भी एक भरोसा आ चुका है इंडियन मार्केट के लिए, जो कि एक स्टेबल पोजीशन मेंटेन कर रहा है। खास करके जो बैंकिंग आउटलुक वो हमें बहुत स्टेबल नज़र आ रहा है, चाहे हम पीएसयू बैंक की बात करें चाहे हम प्राइवेट बैंक की बात करें। खुद ये आरबीआई की गवर्नर दास जी ने यहाँ पे स्टेटमेंट दिया था अपने मीटिंग के दौरान कि इंडियन बैंकिंग सिस्टम एकदम स्टेबल है। तो जिस वजह से कहीं ना कहीं एफ I S ने यहाँ पे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस है इंडियन मार्केट को लेके। तो इसका साफ सुथरा एग्जाम्पल हमें देखने को मिला, जहाँ पे साल की पहले तीन महीने लगातार सेल किया, फिर से हमें वापसी देखने को मिला। एट द सेम टाइम दोस्तों ये चीज़ भी आपके दिमाग में होना चाहिए, इंडिया के अंदर कोविड का जो केस है लगातार बढ़ता जा रहा है। तो जिस वजह से देखिए ये मैं मार्केट को छोड़ के मैं सबको यहाँ पे सारे जो यहाँ पे जनता है देश की, सबको मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि पहले से यहाँ पे प्रिकॉशन लेके चलिए। जब तक यहाँ पे लोग अभी वेट कर रहे हैं कि कब गवर्नमेंट बोलेगा मास्क पहन पहनिए पहले ऐसा, तो देखिए आप पहले से अलर्ट हो जाइए, क्योंकि ये जो बढ़ रहा है ना ये अच्छी बात नहीं है। हो सकता है कि मार्केट में इस बार कोई बहुत बड़ा इंपैक्ट नहीं आएगा, बट हाँ इनडायरेक्टली इंपैक्ट आ सकता है, जो कि इसके पहले भी मैं सबको बोला था। लास्ट चौबीस घंटे के अंदर अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं एकदम लेटेस्ट अपडेट बारह हज़ार एक सौ तिरानबे न्यू केस आ चुका है। साथ ही साथ अगर हम बात करें जो टोटल टोटल अगर हम बात करें जो एक्टिव केस का नंबर क्रॉस कर चुका है सिक्सटी सेवन थाउजेंड के ऊपर, लगभग साढ़े सड़सठ हज़ार के ऊपर जो कि एक्टिव केस पहुंच चुका है। तो ये थोड़ा चिंताजनक बात है, तो जिस वजह से सबको मैं रिक्वेस्ट करूंगा थोड़ा अलर्ट होकर चलिए। रास्ते में अगर कोई भीड़ भाड़ जगह, cinema hall, movie theatre, shopping mall में जा रहे हो तो यहाँ पे मास्क जरूर यूज़ कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट लास्ट नाइट पे दोस्तों शुरू शुरू तो हमने देखा था डाउ जोन्स जो कि एकदम से नेगेटिव में पॉजिटिव में देखिए ऊपर नीचे वॉलेटाइल करते करते एकदम नेगेटिव में पहुंच गया था, बट क्लोजिंग दिया एकदम मार्जिनल, मतलब क्लोजिंग के समय इंडियन मार्केट की तरह ही इसमें कोई बहुत बड़ा तेज़ी ना कोई बहुत बड़ा गिरावट हमें देखने को मिला, और ये एक बहुत ही पॉजिटिव साइन है। आप पूछोगे क्यों? क्योंकि लास्ट पाँच दिन की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो धीमे धीमे जहाँ पे नीचे की तरफ मूव किया था, वही अगर हम लास्ट डे कोई गिरावट नहीं बल्कि एटलीस्ट एक स्टेबल पोजीशन में मेंटेन किया अपने आप को। दूसरी जो यहाँ पे गुड न्यूज़ ये है कि नैस्डैक, आप पूछोगे नैस्डैक क्या? नैस्डैक मतलब जिसके अंदर most of the tech sector, IT sector listed है। नैस्डैक दोस्तों अगर आप ध्यान से देखो कि लास्ट पांच ट्रेडिंग सेशन यूएस के अंदर नैस्डैक जो बारह हज़ार का इंपॉर्टेंट लेवल इसको ब्रेक नहीं किया। ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि बारह हज़ार का लेवल बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है नैस्डैक के लिए। तो यहाँ पे एक साल मैं आपको चार्ट पैटर्न दिखाता हूँ। एक टाइम था लास्ट ईयर हमने देखा था जब सितंबर के महीने पे नैस्डैक ऊपर पहुँच गया था बारह हज़ार के ऊपर तेरह हज़ार के करीब करीब। उसके पहले भी हमने देखा था, देखिए बारह हज़ार के आसपास कितना रेजिस्टेंस फेस किया। अब देखिए जैसे ये बारह हज़ार के नीचे पहुंचा, उसके बाद देखिए बहुत बार कोशिश किया बारह हज़ार इवन दो सौ तक भी पहुंच गया था नैस्डैक। अनफॉर्चुनेटली वहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया, फिर से यहाँ पे गिरावट हुआ। अब मज़े की बात यह है कि लास्ट पाँच दिन पे बारह हज़ार के ऊपर सस्टेन कर गया। ये सबसे अच्छी बात है कि ऊपर बढ़ नहीं रहा बट नीचे गिर भी नहीं रहा, इसके ऊपर स्टेबल है। तो ये एक बहुत पॉजिटिव आउटलुक है खास करके आईटी सेक्टर के लिए। देखिए एक महीने का चार्ट पैटर्न देखिए, जैसे ही बारह हज़ार के ऊपर आया, लगभग तीन हफ्ता हो गया, देखिए नैस्डैक के अंदर कोई भी बारह हज़ार के नीचे गिरावट देखने को नहीं मिला। तो कहीं ना कहीं दोस्तों इसके थ्रू मुझे लग रहा है यहाँ पे आईटी सेक्टर के अंदर एक अच्छा वापसी हो सकता है। साथ साथ अगर हम बात करें लास्ट नाइट पे इन्फोसिस लिमिटेड का जो एडीआर वर्जन है वहाँ पे भी कुछ हद तक रिकवरी देखने को मिला, यानी यहाँ पे भी कोई बहुत बड़ा गिरावट देखने को नहीं मिला। आप देख सकते हो शुरू में थोड़ा पॉजिटिव ओपन जरूर हुआ था, मार्केट थोड़ा बीच में डाउन हो गया था यूएस मार्केट, जिस वजह से देखिए इन्फोसिस भी कुछ मिनटों के लिए बस यहाँ पे नेगेटिव में पहुंचा। उसके बाद जैसे जैसे यहाँ पे रिकवर हुआ तो इन्फोसिस लिमिटेड का जो एडीआर है यहाँ पे भी वापसी हो चुका है। और देखा जाए तो देखिए बड़े कंपनी है, दूसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट ओवरसोल्ड जोन में पहुंच चुका है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों अभी शेयर वापसी के लिए तैयार हो चुका है। इंडियन मार्केट के अंदर भी लास्ट डे देखा था फ्राइडे के दिन कि शेयर जो है बारह सौ बीस रुपये के नीचे नहीं गया है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे एक अच्छा स्टेबिलिटी मेंटेन करा है। तो हो सकता है कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे चाहे मंडे के दिन हो चाहे ट्यूसडे के दिन हो, शेयर के अंदर वापसी हो सकता है। और जैसे कि आपको मालूम है आज की डेट में आईसीआईसीआई बैंक का रिजल्ट आउट हुआ, बहुत ही शानदार रिजल्ट, मार्केट को बीट कर दिया। लास्ट डे येस्टरडे रिलायंस का रिजल्ट आउट हुआ था, मार्केट एस्टिमेट को बीट कर दिया। तो ये सारे शेयर के अंदर भी तेज़ी होने का चांस है। तो मंडे के दिन दोस्तों एक मार्केट में एक अच्छा रिकवर होने का उम्मीद लगाया जा रहा है। तो फिलहाल अगर हम बात करें कल रात में जैसे डाउ जोन्स नैस्डैक थोड़ा मार्जिनल क्लोजिंग दिया था, उसके साथ साथ निफ्टी का जो फ्यूचर है वहाँ पे भी कोई बहुत बड़ा तेज़ी नहीं, बल्कि एक मार्जिनल क्लोजिंग हमें देखने को मिला। सत्रह हज़ार छः सौ सतहत्तर पॉइंट पे निफ्टी का फ्यूचर क्लोजिंग दिया था। साथ ही साथ अगर हम बात करें डॉलर इंडेक्स तो वहाँ पे हल्का फुल्का कमजोरी देखने को मिला, जो कि अच्छी बात है। उसके थ्रू जो इंडियन मार्केट मतलब इंडियन का जो करेंसी है रूपी, उसका वैल्यूएशन यहाँ पे ऐड होगा। तो बात करेंगे दोस्तों मार्केट देखिए कल संडे के दिन है, क्लोज रहेगा, तो कल भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स आएगा, ठीक है। तो सारे जानकारी इकट्ठा करके परसों मार्केट किस तरफ ओपन होगा, किधर जाएगा, ऊपर की तरफ जाएगा या नीचे की तरफ गिरावट होगा, ये सारे टेक्निकल एनालिसिस के थ्रू करते हुए आपको मैं जानकारी दे दूंगा। तो रिक्वेस्ट करूंगा एक छोटा सा चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। बाकी दोस्तों अगर आपका कोई क्वेरीज वगैरह है कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। फिलहाल वीडियो को यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।